हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल फतेह क्लासेस के अंदर। तो क्या आज के इस क्लास के अंदर बात करने वाले हैं जीव विज्ञान के बारे में, biology के बारे में। हमने सेट फर्स्ट कंप्लीट कर लिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से। आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करेंगे सेट सेकंड के, सेट टू के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। ओके, जो आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम group d हो गया, एनटीपीसी सीबीटी टू हो गया। ओके, रेलवे के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है मानव मस्तिष्क का भार लगभग कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए एक दशमलव तीन छह किलोग्राम। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। जो हमारे शरीर का जो मस्तिष्क का भार होता है वो एक दशमलव तीन छह किलोग्राम होता है। अगला क्वेश्चन है ऑस्टियोसाइट कहां उपस्थित होता है? बिल्कुल अस्थि के अंदर। ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ऑस्टियोसाइट की बात की गई है तो हमारे अस्थि के अंदर उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से उत्तक का उदाहरण है। उत्तक के उदाहरण की बात की गई है, वो है रक्त। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, प्लेटलेट का अन्य नाम क्या है? प्लेटलेट के अन्य नाम की बात की गई है तो गाइस वो हो गया थ्रोम्बोसाइट्स। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ऑप्शन नंबर बी के अंदर आपको दे रखा है प्लेटलेट्स, तो बच्चे कंफ्यूज ना हो कि प्लेटलेट का अन्य नाम आप ऐसे कर दे, प्लेटलेट्स को आप करोगे ऐसे, एग्जाम में करेगा ऐसे। ओके, तो प्लेटलेट का जो अन्य नाम होता है उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा रक्त में थक्कारोधी पदार्थ है? जो हमारा ब्लड होता है, जो रक्त होता है हमारा, उसके अंदर जो थक्कारोधी पदार्थ होता है उसके बारे में पूछा गया है। तो गाइस वो है हिपेरिन। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो हमारे शरीर के अंदर रक्त में थक्कारोधी पदार्थ है। अगला क्वेश्चन देखिए, सामान्यतः एक मिनट में मानव हृदय कितनी बार धड़कता है? जो हमारा हार्ट होता है वो एक मिनट के अंदर कितनी बार धड़कता है? सर कई बच्चे बोलेंगे सर हमारा तो एक सौ एक बार धड़कता है, सर मेरा तो निन्यानवे बार धड़कता है, मेरा तो साठ बार धड़कता है, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है बहत्तर बार। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। सामान्यतः की मैंने बात की है, अगर आप खेल रहे हैं, दौड़ रहे हैं, तो आपका जो हार्ट बीट है वो एक मिनट में बेहतर से ज्यादा बार भी धड़कता है।
ओके, और साथ ही साथ गाइस अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और जो बेल आइकन का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हैंड क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करें और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आपको सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है वयस्क व्यक्ति में सामान्य रक्त का आयतन कितना होता है? पांच लीटर होता है। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। कई बच्चे बोलेंगे सर मेरे में तो दस लीटर है, कई बोलेंगे सर मेरे में तो दो ही लीटर है, लेकिन मैंने बात किया कि वयस्क एक अडल्ट व्यक्ति के अंदर सामान्य जो रक्त का आयतन होता है वो पांच लीटर होता है। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान कहा जाता है। लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रिस्तान कहा जाता है वो प्लीहा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और जितने भी गाइस क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के अंदर पूछे गए और आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपकी एग्जाम में डेफिनेटली ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। अगला क्वेश्चन है, डाइस्टेज एंजाइम का स्रोत क्या है? डाइस्टेज एंजाइम की बात की गई, उसका जो स्रोत है वो है लाल ग्रंथि। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि रक्तदाब को मापने वाला यंत्र को क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं स्पेग्मोमीटर। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, आप मेरे को कमेंट में डेसिबल के बारे में और स्पायरोमीटर के बारे में बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए कि रक्त में लाल रुधिर कोशिकाओं की संख्या के बढ़ने को क्या कहते हैं? हमारा जो ब्लड होता है उसके अंदर अगर लाल रुधिर कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं पॉलीसिथेमिया। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ये तो मैंने बात की जब हाँ हमारे शरीर के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर अगर ब्लड में लाल रुधिर कोशिकाओं की संख्या बढ़ जाती है, अगर हमारे शरीर के अंदर रक्त में लाल रुधिर कोशिकाओं की संख्या कम हो जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं? यह भी एग्जाम के अंदर पूछा गया है, उसको हम कहते हैं एनीमिया। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर का सबसे बड़ा सेल है कौन सा है?
ऑप्शन नंबर डी, मादा अंडे मानव शरीर का सबसे बड़ा सेल है। मानव शरीर की बात की गई जिसके अंदर पुरुष और महिलाएं दोनों शामिल है। अगर मैं बात करूं कि मानव पुरुष में, मानव में पुरुष की बात करता हूं, उसमें सबसे छोटा सेल कौन सा है? तो वो है शुक्राणु, जिसको बोलते हैं स्पर्म। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी पर सबसे बड़ा और भारी कशेरुकी जीव मौजूद है, कौन सा है? हाथी है या शेर, ऊंट, वेल? तो वह है वेल। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, जो पृथ्वी पर सबसे बड़ा और भारी कशेरुकी जीव है। अगला कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। अंग की बात की गई कि हमारा जो शरीर है उसका सबसे बड़ा अंग कौन सा है? कई बच्चे बोलेंगे सर हाथ है, कई पैर का नाम लेंगे, लेकिन इनका कुछ सही आंसर होगा वो होगा त्वचा। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। जो हमारा शरीर है उसका सबसे बड़ा अंग क्या है? त्वचा है, क्योंकि त्वचा से तो पूरा कवर हो रखा है हमारा शरीर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है हृदय कब आराम करता है? जो हमारा हार्ट होता है वो कब आराम करता है? कई बोलेंगे कई बोलेंगे सर मैं तो सोता हूं उस समय हमारा क्या करता है, आराम करता है। तो सोते समय नहीं गाइस, दो धड़कन के बीच के समय हमारा हार्ट आराम करता है, हमारा हृदय आराम करता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, मेंढक में निषेचन की प्रकृति होती है। जिस प्रकार मानव के अंदर निषेचन निषेचन की जो प्रकृति होती है वो होती है आंतरिक। अगर मेंढक की बात की जाए तो मेंढक के अंदर होती है बाह्य रूप से, जिसकी बाहरी। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। कई बच्चे इसमें पानी से न कर दे, आप करोगे ऐसे, एग्जाम में करेगा ऐसे। ओके, तो मेंढक में जो निषेचन की प्रकृति होती है होती है बाह्य रूप से, बाहरी रूप से। अगले क्वेश्चन देखिए, कौन सी कोशिका अपना आकार बदल सकती है, उस कोशिका का नाम बताइए। उस कोशिका का नाम है WBC, white blood cell. Option number B अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कोशिका में मौजूद सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा होता है जो हमारी कोशिका में मौजूद होता है? उसका नाम है केंद्रक। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, किडनी के अध्ययन को क्या कहते हैं?
किडनी के अध्ययन को कहते हैं नेफ्रोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। किडनी के अध्ययन की बात की गई है तो किडनी के अध्ययन को क्या कहते हैं, नेफ्रोलॉजी कहा जाता है। <coughs> जिस प्रकार किसको रक्तदाब को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, स्पेक्ट्रोमीटर, उसी प्रकार से किडनी के अध्ययन को कहते हैं नेफ्रोलॉजी। अगला है कि मिर्मेकोलॉजी। मिर्मेकोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित है? तो वो है चींटियों के अध्ययन से संबंधित। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है एक ऑक्टोपस के कितने हार्ट होते हैं, कितने हृदय होते हैं? एक ऑक्टोपस की बात की गई तो होते हैं तीन। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ऑक्टोपस के पास हो कितने मस्तिष्क होते हैं? जो एक ऑक्टोपस होता है, सपोज कोई एक ऑक्टोपस है, इसके पास कितने मस्तिष्क हैं? नो गाइस, नो मस्तिष्क होते हैं एक ऑक्टोपस के पास। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। आप कमेंट करेंगे तीन, दो और एक के बारे में कि एक, दो और तीन ये किन किन के पास होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें होती है? यूरिया की जो अधिकतम मात्रा होती है वो होती है हेपेटिक सीरा के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के हृदय के कितने चेंबर होते हैं? जो हमारा हार्ट होता है उसके कितने चेंबर होते हैं? ये क्वेश्चन मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं और एग्जाम में भी बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए चार चेंबर होते हैं। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप उन चार चेंबर के नाम के बारे में बताएंगे कि, कि कौन कौन से होते हैं। ओके, कमेंट करेंगे उन चारों के नाम। अगला कि कौन सा जानवर ठंडे खून का है, उस जानवर का क्या नाम है? उसका नाम है शार्क। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन है कि विटामिन डी सबसे ज्यादा होता है किसके अंदर पाया जाता है? विटामिन डी हमें कहां से मिलता है? हमें सूर्य से भी मिलता है, ठीक है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी है विटामिन डी। तो विटामिन डी सबसे ज्यादा मिलता है कॉड लिवर तेल के अंदर, ऑप्शन नंबर डी के अंदर, ऑप्शन नंबर बी के अंदर।
अगला क्वेश्चन देखिए, इन पौधों में कौन सा एक फूल वाला पौधा नहीं है? आम, आलू, गेहूं, पाइन। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, क्योंकि आपको पता है आम, आलू, गेहूं के बारे में आपको पता है, लेकिन जो पाइन है ये क्या है, एक फूल वाला पौधा नहीं है। अगला कि मानव के मूत्र के माध्यम से आमतौर पर उत्सर्जित होने वाला विटामिन कौन सा है? गाइस विटामिन के ऊपर जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन भी लेके आएंगे, क्योंकि एग्जाम के अंदर विटामिन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इसका आंसर करें कि मानव के मूत्र के माध्यम से आमतौर पर उत्सर्जित होने वाला विटामिन कौन सा है? उस विटामिन का नाम है विटामिन बी और विटामिन सी। मींस कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, क्योंकि विटामिन बी भी है और विटामिन सी भी है जो हमारे मूत्र के माध्यम से, मानव शरीर के मूत्र के माध्यम से उत्सर्जित हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि मानव में अपशिष्ट पदार्थ है क्या है? बिल्कुल यूरिया। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में कुल कितने जोड़ी पसलियां होती है? जो हमारा शरीर है, सपोज को ये हमारा शरीर है, इसके अंदर कुल कितने जोड़ी पसलियां होती है? तो वो होती है बारह जोड़ी। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। आप मेरे को कमेंट में अंग के बारे में बताएंगे, हमारे शरीर में कितने अंग हैं। ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे अंग के बारे में। मानव शरीर में कुल कितनी अस्थियां होती है? बोन की बात की गई है, हड्डियों की बात की गई है, कितनी होती है? बिल्कुल दो सौ छह होती है। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। और कमेंट करेंगे अडल्ट वयस्क में जब छोटा बच्चा होता है उस समय हमारी शरीर के अंदर कुल कितनी अस्थियां होती है, कितनी हड्डियां होती हैं, जब बच्चा जन्म लेता है उस समय, जन्म के समय। अगला क्वेश्चन कि सामान्यतः सामान्यतः रक्त दाब कितना होता है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा चुका है, इंपॉर्टेंट है। वैसे सबके सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपकी किसी ना किसी एग्जाम के अंदर पूछे गए, ठीक है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। रक्तदाब कितना होता है सामान्यतः? तो 120 80 M M H G. Option number D क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। हमारे शरीर के अंदर जो रक्तदाब होता है वो होता है इतना। ओके, अगला क्वेश्चन है, जब मानव हृदय का बायां निलय सिकुड़ जाता है तब रक्त कहां जाता है?
तो रक्त चला जाता है कहां पे? महाधमनी के अंदर। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, तो गाइस ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस biology के जो आपकी प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछे गए थे और आपकी आने वाली एग्जाम के अंदर डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और जो बेल आइकन का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट इंपोर्टेंट एंड धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.